हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए आज हम बनाते हैं बहुत ही tasty पालक के पराठे, जिसके लिए हम ले रहे हैं दो कप गेहूँ का आटा और इसमें मैं डालूँगी नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो आज मैं इसमें डाल रही हूँ अराउंड वन टेबलस्पून सॉल्ट। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे पालक। ये मेरे पास एक कप पालक है जिसे मैंने हाथ से बारीक बारीक काट लिया है। आप देख सकते हैं ये बहुत ही फाइन कट किया है मैंने। आप चाहें तो फूड प्रोसेसर की हेल्प से भी इसे एकदम फाइन चॉप कर सकते हैं। और इसी के साथ इसमें हम डालेंगे one tablespoon vegetable oil. Vegetable oil डालना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके पराठों को ये काफ़ी सॉफ्ट और मॉइस्ट रखता है और अगर आपके पराठे ठंडे भी हो जाते हैं तो भी ये खाने में बहुत ज़्यादा tasty लगते हैं। तो आप बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं इसे। इसके अलावा हम इसमें डालेंगे जिंजर और ग्रीन चिली का एक क्रश। आप देख सकते हैं मैंने एक इंच अदरक को और दो हरी मिर्च को एक साथ अच्छी तरह से क्रश कर लिया था, जिससे ये क्रश मैंने बनाया है। साथ ही में इसमें मैंने एक चुटकी हींग भी डाली है। और इसके अलावा अब हम इसमें डाल रहे हैं रेड चिली पाउडर। आप चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्च को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब एक साथ इसे हाथ से मिक्स करते हुए हम डो बनाएंगे। तो अब हम अपने हाथ से आटे को और पालक को अच्छी तरह मिक्स करेंगे और इसमें धीरे-धीरे पानी डालेंगे। हमें पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि पालक में ऑलरेडी वाटर कंटेंट बहुत हाई होता है, इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और अपने हाथ से अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हम एक इसका हार्ड डो बनाएंगे। आप देख सकते हैं कि मैं पानी डाल रही हूँ, लेकिन हमें बहुत कम पानी डालना है। हमें अपने हाथ की हेल्प से ही इसको मिक्स करते हुए सॉफ्ट करना है। हमें पानी डाल के इसे सॉफ्ट नहीं करना है। हमें पानी की हेल्प से इस डो को पतला नहीं करना है क्योंकि हमारे डो में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पालक पड़ा हुआ है। तो हम इसे इस तरह से नीट करेंगे ताकि हमारा जो पालक में वाटर कंटेंट है वो रिलीज़ हो और उसी वाटर से हमारा जो डो है वो सॉफ्ट हो। तो इसी तरह से हम इसे लगातार नीट करेंगे करीब एक से दो मिनट तक। इतने टाइम में हमारा डो बहुत अच्छी तरह से सॉफ्ट और एकदम स्मूथ हो जाता है। आप देख सकते हैं मैं किस तरह से कर रही हूँ। तो इस तरह से हम इसे लगातार नीट करेंगे ताकि हमारे डो का टेक्सचर बहुत अच्छा हो जाए। और अगर हम अपने डो को रेस्ट करने भी छोड़ेंगे तो उसके बाद ये डो पानी बिल्कुल रिलीज़ नहीं करेगा और एकदम परफेक्ट रहेगा।
सो फ्रेंड्स, हमारा डो प्रिपेयर होके बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं ये एकदम स्मूथ हो गया है और ये काफ़ी स्पॉन्जी भी है। तो हमें इसी तरह का डो चाहिए। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल स्टिक नहीं हो रहा है मेरे हाथों से, ये पूरी तरह से रेडी है। और अगर आप हम इसे छोड़ भी देंगे तो ये बिल्कुल भी पानी रिलीज़ नहीं करेगा। हम इसे नॉर्मल आटे की तरह से अब इसे हैंडल करके पराठे बना सकते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है इस पराठे को बनाने के लिए कि आप अपने डो को बहुत अच्छी तरह से नीट करें ताकि इसका जो पानी है वो इसके अंदर एब्जॉर्ब हो जाए और डो एकदम परफेक्ट बने। डो रेडी हो चुका है, तो चलिए बनाते हैं पराठे। तो पराठा बनाने के लिए हम हमारे आटे का एक छोटा सा पोर्शन लेंगे और इसे इस तरह से रोल करेंगे और थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर अब मैं इसे रोल करूँगी नॉर्मल पराठे की तरह से। अगर हमारा डो अच्छा प्रिपेयर हो जाता है तो ये बहुत ज़्यादा स्टिक नहीं करता है आपके प्लेटफॉर्म से या रोलिंग बोर्ड से जिस पर भी आप बेल रहे हैं। तो आप देख सकते हैं ये बहुत आसानी से हो गया। तो आप देख सकते हैं हमारा पराठा बिल्कुल रेडी है, ये कितनी आसानी से हो गया है। तो चलिए इसे सेक लेते हैं। तो अब इसी तरह से हम बाकी पराठे भी रोल कर लेते हैं। आप अपनी पसंद के हिसाब से पराठे को गोल या चौकोर रख सकते हैं, आप अपने हिसाब से इसे पतला या मोटा भी रख सकते हैं, पर मुझे थोड़ा सा मीडियम साइज़ और पतला पराठा अच्छा लगता है तो मैं इसे इसी तरह से रोल करूँगी। आप देख सकते हैं। तो मैंने तवा गरम करने के लिए रख दिया है, इस पर मैं थोड़ा सा ऑयल अप्लाई करूँगी। आप चाहें तो देसी घी या बटर भी अप्लाई कर सकते हैं। अब हम इस पर अपना पराठा डालते हैं और इसे अच्छी तरह से अब सेक लेंगे। तो हमारा पराठा एक तरफ से सिक चुका है, चलिए इसे फ्लिप कर लेते हैं। आप देख सकते हैं इस पर थोड़ी-थोड़ी ब्राउनिंग हो चुकी है। तो इस पर थोड़ा सा हम ऑयल अप्लाई करेंगे। इस तरह से करछली से हम इसको स्प्रेड करेंगे, इसके ऊपर जो ऑयल लगाया हमने, और इसे हम थोड़ा सा कुक होने के लिए छोड़ेंगे। हमें अपनी फ्लेम को हमेशा पराठा सेकते वक्त एकदम मीडियम पे रखना चाहिए, क्योंकि अगर आप हाई पे करेंगे तो आपका पराठा जल सकता है और लो पे कई बार वो थोड़ा सा कड़ा हो जाता है, इसलिए हम फ्लेम को बिल्कुल मीडियम पे रखेंगे। और आप देख सकते हैं मैंने दूसरी साइड भी अप्लाई कर लिया है ऑयल। तो इस तरह से पलट पलट कर हम अपने पराठे को अच्छी तरह से सेक लेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है हमारा पराठा। तो इसी तरह से चलिए दूसरे पराठे भी सेक लेते हैं। पराठे सेकते वक्त एक बात का ध्यान रखिएगा कि आप जो है पराठे को बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं सेकें और इसको बहुत ज़्यादा प्रेस भी नहीं करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रेस करने से पराठे अगर आप गरम-गरम खाते हैं तो बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन अगर आप उसे रखते हैं यानी कि बच्चों को लंच बॉक्स में देते हैं या आपको कहीं बाहर ले जाना होता है तो पराठे थोड़े कड़े हो जाते हैं। लेकिन अगर आप थोड़ा सा हल्का कम प्रेस करेंगे अपनी करछली से अपने पराठों को तो आपके पराठे सॉफ्ट रहेंगे। और वैसे भी हमने इसमें थोड़ा सा ऑयल ऑलरेडी डाल दिया है तो आपके पराठे सॉफ्ट रहेंगे और ये बहुत ही Tasty लगते हैं। आप देख सकते हैं मैंने इस तरह पलट पलट के इसको अच्छी तरह से सेक रही हूँ। तो हमारा पराठा बिल्कुल रेडी है, आप देख सकते हैं। तो चलिए सर्व करते हैं। सो फ्रेंड्स, हमारे गर्मा गर्म पालक के पराठे बिल्कुल रेडी हैं, जिन्हें आज मैं सर्व कर रही हूँ ज़ीरे वाले बहुत ही Tasty आलू के साथ। आप इसे किसी भी सब्ज़ी या अचार के साथ सर्व कर सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा Tasty लगते हैं। और अगर आपके बच्चे पालक नहीं खाते तो ज़रूर ट्राई कीजिए इस रेसिपी को, क्योंकि ये बहुत अच्छी लगती है। और ख़ास तौर पे अगर आप इसे आलू की सब्ज़ी के साथ सर्व करेंगे तो आपके बच्चे I am sure कभी मना नहीं कर पाएंगे। तो इसे ज़रूर बनाइए। और अगर आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आलू की ज़ीरे वाली सब्ज़ी बनाने का आप लिंक ले सकते हैं। तो ये थी आज की रेसिपी। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिएगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि हम हर रोज़ मिल सकें कुछ नई नई इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ और टिप्स के साथ। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलूंगी आपसे एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Till then, goodbye and you take a good care of yourself. Bye bye.